नमस्कार, मैं हूँ आपकी हिंदी शिक्षिका श्रीमती रंजना सिंह, विषय हिंदी, कक्षा चौथी, दूसरी इकाई से पाठ तीन। पाठ का नाम है बातूनी कछुआ। बच्चों, यह एक बहुत ही अच्छी सी कहानी है, ध्यानपूर्वक सुनिए। जंगल के बीच एक सुंदर तालाब था। वहाँ पहाड़ी से दो हंस आते थे। उसी तालाब में एक कछुआ भी रहता था। वह हरदम बक बक करता था। बक बक अर्थात बहुत बातें करता था। हंस और कछुआ में मित्रता थी। हंसों ने एक दिन कछुए से कहा कि इस तालाब का पानी जल्दी ही सूखने वाला है, तुम्हें अपने लिए कुछ सोचना पड़ेगा, अब क्या करना है? कछुए ने कहा, तुम ही कुछ सहायता करो। हंसों ने उसे अपने साथ बड़े तालाब में चलने का सुझाव दिया। सुझाव अर्थात विचार। कछुआ भी उनकी बात मान गया। उन्होंने कछुए के सामने एक शर्त रखते हुए कहा कि तुम बहुत बातूनी हो। बातूनी अर्थात बहुत ज़्यादा बातें करने वाला। सफ़र में बिल्कुल नहीं बोलना। कछुए ने शर्त मान ली। हंसों ने कछुए से एक लकड़ी को बीचों बीच पकड़ने के लिए कहा और वे लकड़ी के दोनों सिरों को अपनी अपनी चोंच से पकड़कर उड़ चले। कछुआ हंसों के साथ आसमान में उड़कर खुश हुआ। नीचे धरती के दृश्य देखकर अपने आप को रोक नहीं पाया, अचानक बोल पड़ा। जैसे ही वह बोला, उसके मुंह से लकड़ी छूट गई और कछुआ तालाब में गिर पड़ा। बच्चों, प्रस्तुत कहानी के माध्यम से हमें यह बताया गया है कि अनावश्यक व ज़्यादा बोलने से नुकसान ही होता है। अगर आप बड़ों के बीच में ज़्यादा बोलते हैं तो आपको डांट सुनना पड़ता है और अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा बोलते हैं तो आपका मजाक उड़ाया जाता है। इसलिए हमें हमेशा सोच समझकर कम बोलना चाहिए। बच्चों, आपके लिए गृह कार्य है। पहला प्रश्न है, सही और गलत का चिन्ह लगाओ। दूसरा प्रश्न है, पशुओं तथा पक्षियों के अंगों को पहचान कर उनके नाम पढ़ो और जोड़ियां मिलाओ। तीसरा प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। चौथा प्रश्न है, कृति पूर्ण करो, पाठ में आए चित्रों के नाम लिखो। धन्यवाद।